भविश्य मालिका एक ऐसी रहस्य मई किताब जिसमें लिखी भविश्य वानियां 2024 शुरू होते ही सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है। ऐसा माना जाता है कि आज से 600 वर्ष पूर्व उडिसा में जगनात मंदिर के पास जन में संत अच्युतानंदास जी को भूत, वर्तमान और भविश्य तीनों कालों को देखने की दिव्य शक्ती प्राप्त होई थी और उन्होंने भविश्य में होने वाली घटनाओं पर एक पुस्तक भविश्य माली का लिखी थी और आज वर्तमान में घट रही घटनाओं की वजह से उनकी भविश्य वानियां पुस्तक से निकल कर सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही हैं, जिसमें से अधिकतर भविश्य वानियां प्रिथवी के अंत को निकट बता रही इनके अनुसार कलियुक का अंत दो हजार बतीस तक हो जाएगा और चीन तेरह मुसलिम देशों के साथ मिलकर भारत पर हमला करने वाला है जो तृतिय विश्व युद्ध होगा नमस्तें दोस्तों आज हम भविश्य मालिका पुस्तक में लिखी भविश्य वानिया और उनके पीछे छिपे सच के बारे में डीटेल में डिस्कस करेंगे दोस्तों सबसे पहला प्रशन ये उठता है कि जब भविश्य मालिका पुस्तक को 600 वर्ष पूर्व ही संत अचुतान अंदास जी लिख चुके थे तो इतने वर्षों से ये पुस्तक कहा थी और अभी हमारे वर्तमान के समय में इसकी चर्चा क्यूं बढ़ गई है तो इसका रीजन है कोविड कोविड के समय में इतनी बड़ी महामारी की कलपना किसी ने नहीं की थी कि इतने धेर सारे देश इसमें परेशान होंगे और उस समय इतना भय का माहौल था कि किसी को भी अपने भविश्य के बारे में नहीं पता था कि अब भविश्य कैसा होने वाला है और इसी बीच भविश्य मालिका पुस्तक चर्चा में आई क्योंकि वहाँ पर दावा किया गया कि इतनी बड़ी महामारी के उपर इस पुस जानाएं सच हो रही हैं या कि केवल एक कॉइंसिडेंस हैं इसकी चर्चा हम आगे वीडियो में करेंगे लेकिन भविश्य मालिका पर चर्चा करने से पहले हमें ये जानना होगा कि संत अच्युता नंदास जी आखिर थे कौन दोस्तों अच्युता नंदास जी सोलावी सदी में उडीसा के कटक के तिलकाना गाव में जन्मे थे उनको गोपाल गुरू के नाम से भी लोग जानते थे उनके जो दादा थे गोपिनात मोहंत जी वो पूरी के जगननात मंदिर में एक मुंशी थे स्थानिय लोगों का मानना है कि संत अच्युता नंदास जी बचपन में ही चैतन्य महाप्रभू से मिल लिये थे और उनसे उन्होंने मंत्रों का ज्यान प्राप्त किया संत अच्यूता नंदास जी को पंच सखा या पांच संतों के समुहों में से एक माना जाता है जिन्होंने उडीसा के लिए हिंदू प्राचीन ग्रंथों को उडिया में अनुवाद किया था इन में से संत अच्यूता नंदास जी एक प्रखर लेखक थे जिन्होंने उडिया भाशा में कई किताबें लिखी और दोस्तों, अच्यूता नंदास जी की जितनी भी रचनाएं हैं, वो अत्यंत जटिल हैं क्योंकि उन्होंने रचनाओं को बनाने के लिए कोड्स और उपमाओं का सहारा लिया है इसलिए उनकी कविताओं का अध्ययन भी अपने आप में एक अत्यंत जटिल विशय है और साथ में उन्होंने हर एक काल पर चाहे वो भूत काल हो, वर्तमान काल हो या फिर भविश्य काल अलग-अलग कालों पर उन्होंने धेर सारी रचनाएं की हैं जिनमें से आज वर्तमान में भविश्य पर लिखी गई, उनकी जो भी रचनाएं हैं, वो तेजी से सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही है अब इन भविश्यवानियों के पीछे कितनी सच्चाई है, उसे हम वीडियो में आगे डिसकस करेंगे लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये भविश्यवानिया क्या क्या हैं दोस्तों, सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही जो भविश्यवानिया है अगर उनको देखे, तो उसमें बताया जा रहा है कि जो 2024 का वर्ष है, ये शुभ नहीं होने वाला है जबकि हमने देखा कि कैसे जनवरी में ही श्रीराम जी की प्राण प्रतिष्ठा होकर ये वर्ष हमें शुभ होता दिख रहा है अब यहाँ पर इन भविश्यवानियों में 2024 को शुभ इसलिए नहीं माना गया है क्योंकि यहाँ पर दावा किया जा रहा है कि शनी मीन राशी में पहुँचेंगे और जब मीन राशी में पहुँचेंगे तब भारी विनाश करेंगे अब यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि शनी 2024 में ही मीन राशी में प्रवेश कर गए है और धाई साल तक इसमें रहेंगे जिससे भारी विनाश होगा यहाँ पर ये दावा किया जा रहा है कि किसान जो हैं वो खेती करना बंद कर देंगे जानवर, इंसानों पर हमला करेंगे और इसके साथ साथ पृत्वी में ऐसी भौगौलिक गतिविधियां होंगी जिससे बहुत धेर सारे भूकम्प हमें देखने को मिलेंगे अब इनी भविश्यवानियों के बीच जब 2024 के शुरुआत में जापान में भूकम्प आया तो ये भविश्यवानिया सोशल मीडिया पर और भी वाइरल हों गई इनी भविश्यवानियों में ये भी कहा गया है कि 2024 से आने वाला जो समय है वो बहुत ही बुरा जाने वाला है और 2025 से तो स्थितिया और भी बुरी हों जाएंगी इनमें ऐसे ऐसे दावे किए गए हैं जिन पर विश्वास करना और भी मुश्किल है पुस्तक में ये लिखा है कि सूर्य के साथ एक और आस्मानी पिंड भी दिखेगा यानि आस्मान में आपको दो-दो सूर्य भी दिखेंगे और इन में से एक बंगाल की खाडी में गिरेगा जो उडीसा को जलमगन कर देगा ये समुद्र का स्तर इतना बढ़ा देगा कि जगनात पुरी के 22 सीधी तक पानी आ जाएगा अब जहां एक तरफ प्राकृतिक आपदाएं होंगी वहीं दूसरी तरफ महा युद्ध भी छिड़ जाएगा पुस्तक के अनुसार 2022 में ही तीसरे विश्वयुद्ध की नीव पढ़ जाएगी और 2025 के आते आते तीसरा विश्वयुद्ध छिड़ जाएगा और इस भविश्यवानी को साबित कर रहा है वर्तमान काल में चल रहा रूस और यूक्रेन और बहामास और इसराइल के बीच का वार इन ही भविश्यवानीों में ये भी दावा किया जा रहा है कि इस महा युद्ध के बाद पृत्वी की कुल जनसंख्या 64 करोड ही बचेगी और साथ में जो प्राकृतिक आपदाएं होंगी उनकी वज़ह से साथ साथ दिन तक पृत्वी पर अंधेरा बना रहेगा इंटरनेट पर फैली भविश्यवानी के आधार पर ये सभी घटनाएं 2022 से लेकर 2029 तक चलेंगी और उसके बाद पृत्वी का अंत हो जाएगा भारत के उपर चीन के साथ 13 मुसलिम देश आक्रमन करेंगे और जब ये आक्रमन होगा तब उडिसा के जो राजा होंगे वो राजा गजपती महाराज होंगे जिनकी कोई भी संतान नहीं होंगी और वर्तमान में उडिसा के राजा यहीं है और उनका भी कोई पुत्र नहीं अब इन भविश्यवाणियों में एक और चीज बताया गया है कि जो तृतिय विश्व युद्ध होगा वो 6 साल 6 महीने तक चलेगा और इसी बीच भगवान कलकी का भी जन्म होगा जो इस युद्ध में भारत का नेत्रित्व करेंगे और धर्म के लिए लड़ेंगे इस युद्ध के बाद पूरा का पूरा युरोप नश्ट हो जाएगा अमेरिका पानी में डूब जाएगा और रूस एक हिंदू राष्टर हो जाएगा पुस्तक के अनुसार लोग ये भी दावा कर रहे हैं कि ये जितनी भी घटनाएं होने वाली हैं इसका संकेत हमें पुर इस तरह की घटनाएं पिछले कुछ सालों में पुरी के जगनात मंदिर में घट चुकी हैं तो दोस्तों इंटरनेट पर जहां एक तरफ भविश्य मालिका पुस्तक से भविश्यवानिया आग की तरह पैल रही हैं वही पर जो सच के रूप में थोड़ी बहुत घटनाएं प्रस्तुत की जा रही हैं वो उस आग में घी का काम कर रही हैं दोस्तों अब सबसे पहले यही देख लेते हैं कि जो भविश्यवानिया सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही हैं वो असली पुस्तक में हैं भी या नहीं दोस्तों अब जब कोई साधारन व्यक्ति भविश्य मालिका में इंट्रेस्ट लेता है जिग्यासा रखता है कि ये क्या है और उसके विशय में गूगल पर खोजता तो यहां पर एक पुस्तक उपलब्ध मिलती है जो आपको नॉर्मल शॉपिंग एप्स पर आसानी से मिल जाती है भविश्य मालिका पुराण के नाम से और ये वही पुस्तक है जिससे भविश्य मालिका सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है अब यहां पर ध्यान देने वाली बात ये है कि ये पुस्तक अच्युतान अंदास जी द्वारा नहीं लिखी गई है और साथ में आप इ दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ शेर करे ताकि उनको भी इन रूमर्स के पीछे के सच्चाई के बारे में पता चले